इस review के sponsors हैं आप यानी मेरी audience और मैं किसी brand का sponsored content अपने channel पे नहीं चलाता क्योंकि मैं अपने reviews के अंदर अच्छी अच्छी बाते बोलने के बजाए uncomfortable truth ही बोलना पसंद करता हूँ मुझे support करने के लिए please subscribe और join करे मेरे channel को semi-automatic से fully automatic washing machines में जब हम upgrade करते हैं तो सबसे बड़ा confusion होता है क्योंकि सभी brands अच्छे लगते हैं और सभी के features भी common होते हैं और ऐसे में अपने लिए best washing machine चुन पाना बहुत difficult है पर अब नहीं क्योंकि मैं आपका दोस्विनीद आज आपको वो सारी details बताऊंगा जो आपको शायद और कोई ना बताए दोस्तो best top loading fully automatic washing machines के बारे में तुम आपको बताऊंगा ही लेकिन उससे पहले इन machines के बारे में कुछ ऐसी बाते आपको बताना चाहता हूँ जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है 6 to 6.5 kg की washing machines सिर्फ चार लोगों की family के लिए sufficient हैं उससे ज़्यादा के लिए नहीं और आपको इन washing machines की 75% capacity तक ही कपड़े भरने चाहिए उससे ज़्यादा नहीं washing machines के अंदर वाला drum stainless steel का best होता है क्योंकि वो lightweight होता है और sturdy भी होता है अगर वो available ना हो तो आप high quality plastic wallet drum की washing machine भी ले सकते हैं water heating की feature के साथ आने वाली washing machines expensive भी होती है और वो electricity भी ज़्यादा consume करती है क्योंकि अगर आप वो ही पानी घीजर से गरम करके अपने washing machine में डालेंगे तो आपकी electricity safe होगी washing machine के drum के base को pulsator कहते हैं वो एक disc shape में होता है और अगर उसकी quality अच्छी है तो आपकी machine दस साल तक चल सकती है आपको ऐसी washing machine लेना avoid करना चाहिए जिसका metal का base हो क्योंकि time के साथ उस पे rust आने के chances है एक ऐसी machine लीजिए जिसका hard या solid plastic base हो मेरे list में number 5 पे आती है सामसंग की 6.2 kg की 2 star washing machine जो की आती है 700 rpm की motor के साथ जो की consume करती है 380 watt की power सामसंग की ये washing machine आती है stainless steel drum, tempered glass cover, pulsator center jet और 5 wash cycles के साथ ये washing machine 160 liters तक का water use करती है per wash program और इस washing machine में आपको water heater नहीं मिलता सामसंग 2 years की comprehensive warranty देता है और 4 years की देता है motor पे लेकिन इसकी motor थोड़ी कम powerful है जो थोड़ी सी जादा electricity consume करती है पर ये machine आप खरीद सकते हैं 13,290 रुपीज में number 4 पे है Bosch की 6.5 kg की 3 star washing machine जो आती है 680 rpm की motor के साथ और consume करती है 360 watt की power Bosch की ये machine आती है solid plastic drum के साथ और इसके अंदर आपको एक toughened glass lid मिलती है जो की soft close होती है इस machine में आपको normal pulsator मिलेगा और ये 8 wash cycles के साथ आती है ये machine 145 liters तक का water यूज करती है per wash program और इस machine में भी water heater नहीं आता पॉश देता है 2 years की comprehensive और 10 years की warranty मोटर पे लेकिन इसकी मोटर थोड़ी सी कम powerful है और ये machine पानी थोड़ा जादा consume करती है पर इस machine को आप खरीद सकते हैं 15,500 रुपीज में नमबर 3 पे है IFB की 6.5 kg की 3 star washing machine जो की आती है 720 rpm की मोटर के साथ जो की consume करती है 360 watt की power IFB की ये washing machine आती है stainless steel drum के साथ और इसमें आपको एक triadic pulsator मिलेगा ये machine आती है 6 wash programs के साथ और इसमें आपको 3D wash और smart sense technology जैसे feature देखने को मिलेंगे ये machine per wash program 117 liters पानी यूज करती है और इसके अंदर भी आपको water heater नहीं मिलेगा IFB सिरफ 4 years की comprehensive warranty देता है अपनी machine पे और यहीं इसका सबसे बड़ा drawback है क्योंकि competitors अप्टू 10 years तक की warranty देते हैं मोटर पे और ये machine थोड़ी सी expensive है 16,990 रुपीज में वो भी इसका एक con है No.2 पे आती है LG की 6.5 kg की smart inverter technology वाली 5 star rated washing machine जो की आती है 780 rpm की मोटर के साथ और consume करती है 340 watt की power LG की ये washing machine आती है smart inverter और waterproof मोटर के साथ इस machine में आपको normal pulsator मिलेगा stainless steel drum के साथ और इस machine में आपको देखने को मिलेंगे 5 wash programs, auto restart और LG smart think you app connectivity जैसे features 136 liter water per wash program यूज करने वाली ये washing machine भी water heater के साथ नहीं आती LG 2 years की comprehensive और 10 years की motor पे warranty देता है लेकिन अफसोस इतनी अच्छी washing machine के अंदर hard water washing technology नहीं है और इस washing machine में smart lid भी नहीं है लेकिन ये machine आप खरीद पाएंगे 15,990 रुपीज में मेरी लिस्ट पे नंबर वान पे टॉप करती है whirlpool की 6.5 kg की 5 star rated washing machine जो की आती है 740 rpm की motor और 360 watt की power consumption के साथ whirlpool की ये जबरदस्ट washing machine आती है stainless steel के drum, normal pulsator और 12 wash programs के साथ इस machine में आपको hard water washing technology भी मिलेगी और इसमें आपको aqua and delay wash और एक digital display देखने को मिलेगा एक wash program में ये machine 133 liters water use करती है और इस machine में भी water heater नहीं है whirlpool देता है 2 years की comprehensive warranty और 10 years की warranty मोटर पे लेकिन अफसोस इतनी अच्छी machines और सभी features होने के बाद भी इसके अदर एक कमी है कि इसमें smart lid नहीं है लेकिन ये machine आप खरीद पाएंगे 13,790 रुपीज में दोस्तो Amazon Prime Day Sale आ रही है और अगर आपको उन दो दिनों के अंदर Amazon से Sale पे कुछ लेना है तो आपको Prime Membership लेनी पड़ेगी मैं Prime Membership और इन Washing Machines के लिंक दिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ आप उन्हें जरूर चेक करिए और कैसा लगा ये वीडियो बताईएगा जरूर मुझे कॉमेंट सेक्शन में और मैं आपको मिलता हूँ कल अपने दूसरे वीडियो के साथ Thank you very much